जय हिंद। क्या होगा दोस्तों अगर मैं आपको ये कहूं कि 21 दिन में पैसे डबल, ये लाइन थोड़ी सी सुनी हुई लग रही है ना? जी हाँ दोस्तों, ये लाइन फिर हेरा फेरी मूवी की है। उस मूवी के अंदर जो कलाकार होते हैं उनको ये पता चलता है कि 21 दिन में पैसे डबल हो सकते हैं, यानी कि 21 दिन में पैसे डबल करने का उनको फॉर्मूला पता चल जाता है। और आखिर में उनके साथ क्या होता है? उनके साथ एक बहुत बड़ा फ्रॉड होता है, उनके साथ एक बहुत बड़ा स्कैम हो जाता है। लेकिन अगर मैं आपसे ये कहूँ दोस्तों कि 21 दिन थोड़ा सा ज़्यादा समय हो गया, 21 दिन के अंदर में ही आपका पैसा डबल हो सकता है, यानी कि 21 दिन से कम समय में ही आपका पैसा डबल हो सकता है, वो भी लीगल तरीके से, वो भी सही तरीके से। आपके पैसे डबल करने में सेबी आपकी मदद करेगा, यानी कि security exchange board of India मदद करेगा। तो कैसा होगा? इसीलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम IPO के बारे में जानेंगे कि IPO क्या होता है, क्यों IPO नोट छापने की मशीन है और IPO में अप्लाई करने का सही तरीका क्या है। तो आज की वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं अनवर अंसारी, चलिए पेश करते हैं। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि IPO होता क्या है। देखिए, जब कोई भी कंपनी अपने कंपनी को stock market में लिस्ट करती है, उससे पहले उस कंपनी को IPO लाना होता है। इसके लिए सेबी से अप्रूवल लेनी होती है, यानी कि security exchange board of India जो पूरे stock market को ऑपरेट करती है और पूरे stock market को रेगुलेट करती है, उनसे मंजूरी लेनी होती है। जो सेबी के रूल्स और नियम होते हैं, उन सारे रूल्स को फॉलो करके वो कंपनी IPO ला सकती है। और ये सारी चीज़ें फॉर्मेलिटी पूरी करने में कभी-कभी कंपनियों को तीन साल तक का समय लग जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि सेबी के ये जो नियम है कितने सख्त हैं। तो इन सारी नियम को जब कोई भी कंपनी फॉलो कर लेती है तो वो कंपनी IPO लाती है, यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग लाती है। और यही वो वक्त होता है जब हम IPO में अप्लाई करते हैं तो हमें जो स्टॉक्स हैं वो डायरेक्ट कंपनी से मिलता है। हमें जो स्टॉक्स है वो डायरेक्ट कंपनी अलॉट करती है, ना कि हम एक्सचेंज से खरीदते हैं, ना कि हम एनएसई और बीएसई जो एक्सचेंज है वहां से खरीदते हैं। वो स्टॉक्स हमें डायरेक्ट कंपनी से अलॉट होता है। और जब वो कंपनी stock market में लिस्ट हो जाती है, उस कंपनी का जो शेयर्स हैं वो stock market में फ्री फ्लोट ट्रेड करने लगते हैं, और फिर जब हम उन कंपनी का स्टॉक्स खरीदते हैं तो वो शेयर्स हम एक्सचेंज से खरीदते हैं। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि मान लीजिए कोई एबीसीडी कंपनी है, उसका अगर मैं शेयर्स खरीदता हूं तो पैसा क्या एबीसीडी कंपनी के पास जाएगा? तो बहुत सारे लोगों का सवाल हो सकता है, हाँ उस कंपनी का शेयर है तो उसी कंपनी के पास जाएगा। तो एक एग्जाम्पल से ये समझिए कि कोई एबीसीडी कंपनी है, वो IPO के माध्यम से अपने जो शेयर्स हैं उनको stock market में लिस्ट कर चुकी है।
अब अगर उस एबीसीडी कंपनी का हम शेयर्स खरीदते हैं तो क्या हमारा पैसा उस एबीसीडी कंपनी के पास जाएगा? बहुत सारे लोगों का ये सोचना होता है कि हम एबीसीडी कंपनी का शेयर खरीद रहे हैं तो पैसा हमारा एबीसीडी कंपनी के पास ही जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है दोस्तों। वो जो एबीसीडी कंपनी है वो IPO के माध्यम से अपने जितने भी शेयर्स बेचने थे वो बेच चुकी है। अब वो जो शेयर्स है वो stock market में फ्री फ्लोट ट्रेड कर रही है। जब हम stock market से एक शेयर्स खरीदते हैं तो हमारे और आपके जैसे लोग ही उस शेयर्स को खरीद रहे होते हैं या फिर उन शेयर्स को बेच रहे होते हैं। जैसे सपोज कीजिए मेरे पास एबीसीडी कंपनी का शेयर है, मैं उसे बेच देता हूं तो पैसा तो मुझे मिलेगा ना, वो पैसा कंपनी के पास थोड़ी जाएगा। जिसको भी वो शेयर्स खरीदना था वो खरीद लिया, उसने पैसा दिया, वो पैसा मुझे मिला। तो एक बारी जब कंपनी IPO के माध्यम से अपना शेयर्स बेच देती है तो उन शेयर्स पर डायरेक्टली कंपनी का कोई भी नियंत्रण नहीं रहता है। वो शेयर्स stock market में फ्री फ्लोट ट्रेड करते हैं और हमारे और आपके जैसे लोग उन शेयर्स को खरीदते हैं और बेचते हैं। और इसीलिए share market को हम एज अ सेकेंडरी मार्केट कहते हैं, क्योंकि हम यहाँ से डायरेक्ट कंपनी से शेयर्स नहीं खरीदते हैं। यहाँ पे हम वही शेयर्स खरीदते हैं जो ऑलरेडी stock market में लिस्टेड है और हमारे और आपके जैसे लोग उस शेयर्स को खरीद बेच करते हैं। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आप इस बात को बता सकते हैं कि जो share market है ये एज अ सेकेंडरी मार्केट है, ये प्राइमरी मार्केट नहीं है। हमारी जो एनएसई और बीएसई है, जिस एक्सचेंज से हम कोई भी शेयर्स खरीदते हैं वो सेकेंडरी मार्केट है। अब सवाल ये आता है कि ये जो IPO है वो नोट छापने की मशीन क्यों है? देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है कि बहुत सारी ऐसी कंपनियां होती हैं जिनका डिमांड stock market में बहुत ज़्यादा होती है, उनके शेयर्स बहुत लोग खरीदना चाहते हैं। वो कंपनी जब IPO लाती है तो ऑलरेडी वो कंपनी क्योंकि डिमांड में है तो सभी लोगों को उनके शेयर्स चाहिए। और जब IPO वो कंपनी लाती है तो एक अनऑफिशियल मार्केट होता है जिसे हम ग्रे मार्केट बोलते हैं। वहां पे वो जो कंपनी की जो शेयर्स के प्राइस हैं उनके प्राइस प्रीमियम पर ट्रेड करते हैं। वहां से हमें पता चलता है कि जो कंपनी IPO ला रही है इसका लिस्टिंग प्राइस कितना हो सकता है। सपोज कीजिए कोई एक ऐसी कंपनी है जिसके शेयर्स काफी डिमांड में है और वो कंपनी IPO ला रही है। IPO में अपने शेयर्स का प्राइस वो दो सौ रुपये निर्धारित करती है, लेकिन हमें ग्रे मार्केट में ये पता चलता है कि उस कंपनी के शेयर जो हैं उन पर दो सौ रुपये का प्रीमियम चल रहा है या फिर एक सौ रुपये का प्रीमियम चल रहा है। तो इसका मतलब क्या होगा दोस्तों? इसका मतलब ये होगा कि stock market में जैसे ही वो कंपनी लिस्ट होगी, दो सौ रुपये के प्राइस पर जैसे ही लिस्ट होगी उसका प्राइस चार सौ रुपये इमीडिएटली जाने वाला है। यानी कि अगर हम एक लॉट भी खरीदते हैं, अमूमन एक लॉट किसी भी IPO का लगभग पंद्रह हजार रुपये का होता है, तो हमारा पैसा तुरंत से ही तीस हजार रुपये होने वाला है।
मिनटों में, सेकेंडों में ऐसा होने वाला है। तो जब भी हमें IPO में अप्लाई करना होता है तो हमें इस बात का ख्याल रखना होता है कि उस IPO का ग्रे मार्केट में कितना प्रीमियम मिल रहा है या फिर कितना डिमांड में है वो कंपनी। अब आप पूछ सकते हैं कि भाई हम ग्रे मार्केट प्रीमियम कैसे पता करें, तो आप नेट में सर्च कर सकते हैं। जिस कंपनी का IPO है उस कंपनी का IPO लिख करके जीएमपी जब आप लिखेंगे तो ग्रे मार्केट प्रीमियम जो भी चल रही होगी वो सारे आपको नेट पर मिल जाएंगे। या फिर आप यूट्यूब पर भी उस कंपनी का जो IPO है उसके बारे में जीएमपी सर्च कर सकते हैं। बहुत सारे लोग यूट्यूब पर जीएमपी के रिगार्डिंग वीडियो बनाते हैं, तो इस तरह से भी आप जान सकते हैं कि किस कंपनी का IPO आ रहा है और उसका कितना प्रीमियम हमें मिल रहा है। अब सपोज कीजिए किसी IPO का प्राइस दो सौ रुपये है और उस पर सौ रुपये का प्रीमियम चल रहा है ग्रे मार्केट में, तो आपका पैसा डेढ़ गुना शुरू दिन ही हो जाएगा। जिस दिन वो कंपनी लिस्ट होगी, एक दो मिनट या पाँच मिनट के अंदर में ही आपका पैसा डेढ़ गुना हो जाएगा। और जब कंपनी बहुत अच्छी रहती है तो आपका पैसा दो गुना भी हो जाता है। और ऐसा अभी नहीं हो रहा दोस्तों, बहुत पैसा पहले से ऐसा होते आ रहा है। लोगों ने अपने पैसे IPO के माध्यम से डबल किए हैं और आप भी डबल कर सकते हैं अगर आप इन सारी बातों का ध्यान रखते हैं तो। अब सवाल ये आता है कि हम IPO में अप्लाई कैसे करेंगे। देखिए, आपको IPO में अप्लाई करने के लिए एक demat account की ज़रूरत होती है। अगर आपके पास एक demat account है तो आप IPO में अप्लाई कर सकते हैं। और अगर कोई अच्छी कंपनी है जिसका बहुत ज़्यादा डिमांड है, सपोज कीजिए कि एक लोट के अगेंस्ट में सौ लोग खड़े हैं उस IPO को खरीदने के लिए, तो आपका चांस एक परसेंट मात्र का है। तो इसके लिए आप ये कर सकते हैं कि आप मल्टीपल एप्लीकेशन कर सकते हैं। अब मल्टीपल एप्लीकेशन का मतलब ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि आपके नाम से चार demat account है अलग-अलग ब्रोकर के पास, लेकिन उस पर आप ही का पेन लिंक है, तो उसे एक ही एप्लीकेशन काउंट किया जाएगा, उसे चार एप्लीकेशन काउंट नहीं किया जाएगा। तो अगर आपको मल्टीपल एप्लीकेशन करना है तो आप अपने वाइफ के नाम से, अपने मदर के नाम से, अपने फादर के नाम से, अपने सिस्टर, अपने ब्रदर के नाम से demat account खुला कर, या फिर उनके पास demat account है तो उनके नाम से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो IPO में अलॉट होने के आपके चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि जो कंपनी डिमांडेड होती है, जो IPO डिमांडेड होती है, उसमें बहुत सारा एप्लीकेशन भी जाता है। जैसा कि मैंने कहा कि एक लोन के अगेंस्ट में पचास लोग या सौ लोग भी तैयार होते हैं, तो उनमें से किसी एक को ही मिल सकता है। अगर पचास लोग तैयार हैं या फिर सौ लोग तैयार हैं तो उनमें से एक ही आदमी को IPO अलॉट हो सकता है। तो इसलिए आप मल्टीपल demat account के माध्यम से अपना IPO apply कीजिए। चांसेस यही रहेगा कि आपको अलॉटमेंट मिल जाए, और अगर आपको अलॉटमेंट मिल गया तो यकीन मानिए आपका पैसा डेढ़ गुना या दो गुना होने से कोई भी रोक नहीं सकता है, और इसमें सिर्फ पाँच और दस मिनट का समय लगने वाला है। तो दोस्तों, अगर आपको ये IPO वाली वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह की वीडियो बनाते रहूं और आप इसी तरह की वीडियो देखते रहें तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली से भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी IPO के बारे में अवेयर हो पाएँ और IPO में अप्लाई करके अपने लिए एक अच्छा खासा रकम बना सकें, यानी IPO का फायदा उठा सकें।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलूंगा किसी और वीडियो के साथ, तब तक आप और अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। बाय।